Hey guys, my name is Anuradha. Welcome to our channel GK Guidance and Knowledge. Happy morning to all of you. कैसी है मेरी जीके फैमिली? I hope सभी अच्छे होंगे। अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रखिए। ये वीडियो आपको हर उस एग्जाम में फ़ायदा पहुँचाएगी जहाँ पे current affairs और स्टडी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आज के दिन के बारे में जान लेते हैं। आज मनाया जाता है 2 जुलाई को वर्ल्ड UFO day. UFO की फुल फॉर्म क्या होती है? Unusual flying objects. इनको ऑब्जर्व करने के दिन के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है आज। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हमें कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट्स को किसके regarding, one nation one ration card system के regarding. One nation one ration card एक टेक्नोलॉजी बेस्ड इन्वॉल्वमेंट है जिसके अंदर डिटेल से बेनिफिशरी की वो ली जाती है। किसके बारे में? राशन कार्ड के बारे में, आधार कार्ड के बारे में, उसके पैन कार्ड के बारे में। दूसरी स्टेटमेंट है one nation one ration card scheme है, इसका एम है ताकि जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं और उनकी फैमिली है वो सब्सिडी वाले राशन को कहीं पे भी किसी भी फेयर प्राइस शॉप से कंट्री के अंदर कहीं से भी खरीद सकती है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है हमें ये बताना है। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, क्योंकि यहाँ पे पैन कार्ड इंक्लूड नहीं होता है। तो चलिए देख लेते हैं इसके बारे में। रिसेंटली क्या हुआ है, जो सुप्रीम कोर्ट है उसने डायरेक्ट किया है कि सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं उसको इम्प्लीमेंट करना होगा one nation one ration card system को। One nation one ration card system है, इसका एम है ताकि जो माइग्रेंट लेबर्स हैं और उनकी फैमिली है वो सब्सिडाइज राशन को कहीं से भी किसी भी फेयर शॉप से खरीद सकते हैं कंट्री के अंदर कहीं भी। और ये आता है किसके अंदर? नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंदर। और ये लॉन्च की गई थी स्कीम अगस्त 2019 के अंदर। इसको अभी तक 32 स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरीज हैं उन्होंने इम्प्लीमेंट कर दिया है, जबकि जिसके अंदर 69 करोड़ जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है उसके बेनिफिशरीज हैं उनको कवर कर लिया गया है। लेकिन अभी भी 4 स्टेट्स ऐसे हैं जिन्होंने इसे इम्प्लीमेंट नहीं किया है। वो कौन कौन से हैं? आसाम, छत्तीसगढ़, दिल्ली और वेस्ट बंगाल। एटलीस्ट 70 स्टेट्स ऐसे हैं जिनको one nation one ration card reform के अंदर लाया गया है और जिनके अंदर अलाउ किया गया है कि वो एडिशनल जो बेनिफिट देने के लिए क्या कर सकते हैं, वो 37,600 का करोड़ का 2020-21 के अंदर लोन भी ले सकते हैं। और one nation one ration card ये एक टेक्नोलॉजी बेस्ड इन्वॉल्वमेंट है जिसके अंदर डिटेल ली जाती है राशन कार्ड की, आधार कार्ड की। एक electronic point of sale EPOS बुलाते हैं हम इसको, इनकी डिटेल्स लेता है ना कि पैन कार्ड की। ये सिस्टम है आइडेंटिफाई करता है बेनिफिशरी को उसके बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के साथ में प्राइस शॉप के ऊपर। और ये सिस्टम है रन किया जाता है। इसके अंदर दो पोर्टल हैं वो काम करते हैं। वो कौन कौन से हैं? Integrated management of public distribution system जिसे IMPDS बुलाते हैं, और फिर दूसरा है अन्न वितरण। ये दोनों है उसे इसके अंदर रिलेवेंट डाटा है उसको होस्ट करते हैं।
फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, ये हमें बताना है ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स 2020 ये रिलीज़ किया गया है रिसेंटली, तो हमें बताना है किसके द्वारा रिलीज किया जाता है। तो पहली स्टेटमेंट हमारी इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनिट, फिर हमारा दूसरा ऑप्शन है United Nation Development Programme, World Economic Forum, Organisation for Economic Cooperation and Development. तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनिट है, यूनियन है, ये इसे पब्लिश करती है। इसके बारे में जान लेते हैं। इसके अंदर क्या है, इंडिया है वो 10th rank पे रहा है, 10th best country रहा है वर्ल्ड के अंदर ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स के अंदर, जो 2020 का रिसेंटली रिलीज़ किया गया है। और ये टोटल कितनी कंट्रीज़ हैं जिनको रैंक करता देता है, ये 194 कंट्रीज़ को रैंक देता है। साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स है वो कैसे मेजर करता है, वो कमेंसमेंट करता है जो कंट्रीज़ के अंदर साइबर सिक्योरिटी का ग्लोबल लेवल है उसे चेक करता है। कंट्री है वो रैंक की जाती है किसके बेसिस पे, उनकी परफॉर्मेंस क्या पांच पैरामीटर्स के अंदर ऊपर चेक की जाती है, जिसके अंदर क्या क्या इंक्लूड किया गया है, लीगल मेजर्स क्या क्या लिए गए हैं, टेक्निकल मेजर्स क्या क्या लिए हैं, ऑर्गेनाइजेशन मेजर क्या लिए गए हैं, और कैपेसिटी बिल्डिंग, कैपेसिटी डेवलपमेंट कैसे की गई है और कोऑपरेशन कैसे किया जा रहा है। ये 5 पैरामीटर हैं जिनके ऊपर चेक किया जाता है और रैंक दी जाती है। इंडिया है उसने 10th position हासिल किया है, हमारे पॉइंट्स थे 97.5 और टॉप 10 बेस्ट कंट्रीज़ हैं उनके अंदर वर्ल्ड की, उसके अंदर हमारी रैंकिंग शामिल हुई है। और यूनाइटेड नेशन से उसने पहले स्टेट, वो पहले स्टेट पर रहा है, टॉप रहा है वो यूनाइटेड नेशन पहले कंट्री रहा है, टॉप पोजीशन पे यूनाइटेड नेशन रहा है। उसके बाद में यूनाइटेड किंगडम और सऊदी अरेबिया है, ये सेकंड पोजीशन पे रहे हैं दोनों मिलकर, और एस्टोनिया है वो थर्ड रैंक पे रहा है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, इन सभी स्टेटमेंट को मैंने कंसिडर करना है किसके रिगार्डिंग, क्रूड ऑयल के बारे में बताना है हमें। इंडिया है वो वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है क्रूड ऑयल का। फिर सऊदी अरेबिया है वो इंडिया का second largest superior, Saudi Arabia India का सेकेंड लार्जेस्ट सप्लायर है इराक के बाद में। गवर्नमेंट है वो प्लान कर रही है दो नए ऑयल रिजर्व बनाने की, जो कि चांदीकोल उड़ीसा और उडुपी कर्नाटका के अंदर। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है हमें ये बताना है। First and second, second and third, first and third, या फिर ये सभी के सभी। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, क्योंकि पहले स्टेटमेंट वो इनकरेक्ट है, हम सेकंड नहीं, हम थर्ड लार्जेस्ट हैं। चलिए देख लेते हैं इसके बारे में। इंडिया है वो काम कर रही है, इंडिया है उसने ओपेक कंट्रीज़ जो ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ हैं उनको मनाने की कोशिश की है, क्योंकि जो कोई ऑयल है वो काफ़ी ज़्यादा, उनकी ऑयल का प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, उसकी वजह से हमारी कंट्री के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है, और जिसकी वजह से हम पुश हो सकते हैं कि हम ये जो एक्सपोर्ट है, इम्पोर्ट है वो ईरान से करें, ना कि बाकी सारी ओपेक कंट्रीज़ से। और ओपेक कंट्रीज़ हैं वो शेयर करती हैं ऑयल का इम्पोर्ट 60%। ओपेक कंट्रीज़ के अंदर लास्ट मंथ में हमारा जो इम्पोर्ट है वो कम हुआ है, 74% से हम 60% पे आ गए हैं। और इंडिया है वो थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर है क्रूड ऑयल का सऊदी अरेबिया, और जो इराक है, इराक टॉप पोजीशन पे रहता है हमारा जो अब ऑयल खरीदते हैं। सबसे पहले ईरान रहता था, लेकिन जब से ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं उसके बाद से हम नहीं कर रही हैं इंपोर्ट वहाँ पे, तो अब रहता है ईरान, इराक और सऊदी अरेबिया। फिर इंडिया है वो स्ट्रेटजिक रिजर्व बनाने की कोशिश कर रहा है। Indian Strategic Petroleum Reserve Limited, ये ISPL है जो कंस्ट्रक्ट कर रही है, जिसने कंस्ट्रक्ट किया है 3 स्ट्रेटजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स को। जो पहला है वो विशाखापट्टनम में है, इसकी जो कैपेसिटी है वो 1.33 MMT है और ईस्ट कोस्ट के ऊपर बनाया गया है ये। फिर मंगलूर है, फिर पादूर है जो कि वेस्ट कोस्ट के ऊपर बनाए गए हैं। इनको इतना डिटेल में याद करने की ज़रूरत नहीं है जो कैपेसिटी दी गई है, क्योंकि कैपेसिटी वो बहुत कम चांसेस होते हैं कि उसको पूछा जाए। हाँ, ये कौन कौन सी जगह हैं जहाँ पे बनाया गया है उसको ज़रूर पूछा जा सकता है। ISPL है जो पूरी तरह ऑन की गई है, ये किसके द्वारा? ऑयल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड के द्वारा, जो कि Ministry of Petroleum and Natural Gas के अंदर काम करता है। गवर्नमेंट है उसने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसने प्लान किया है दो नए ऑयल रिजर्व को सेटअप करने की, जो कि चांदीकोल ओडिशा के अंदर और UDP Karnataka के अंदर बनाई जाएंगे। और ये फेज़ 2 के अंदर है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की जा रही है इसके लिए। इसके बाद में हमारे पास टोटल 22 डेज़ का रिजर्व हो जाएगा, क्योंकि पहले जो 3 थी उनको मिला, उनके अंदर इतनी कैपेसिटी थी कि अगर इम्पोर्ट ना हो ऑयल तो हम 10 दिन डे तक अपने खुद के रिजर्व से कंज्यूम कर सकते हैं। और अब बाद के हमारे ये 2 और बनने के बाद में हमारे पास सफिशेंट हो जाएगा 22 डेज़ के लिए। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, हमें कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट को किसके रिस्पेक्ट में, नीति आयोग। रिसेंटली जो हमारे जो अमिताभ कांत हैं उनका टेन्योर है वो तीसरी बार बढ़ा दिया गया है, इसकी वजह से नीति आयोग से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। तो हमारा पहला ऑप्शन है नीति आयोग एक पॉलिसी थिंक टैंक है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जो स्टैब्लिश किया गया था 2015 के अंदर प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके। फिर इसके इनिशिएटिव्स कौन कौन से हैं? अमृत 15 years of road map, 7 year vision strategy and action plans, फिर डिजिटल इंडिया और मेडिकल एजुकेशन रिफॉर्म्स और अटल इनोवेशन मिशन, ये इसके कुछ प्लान्स हैं। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है हमें ये बताना है। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों है, फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा डी, because दोनों की दोनों स्टेटमेंट वो बिल्कुल करेक्ट है। ये मैंने आपको बता ही दिया कि इनका टेन्योर है वो दोबारा से बढ़ा दिया, तीसरी बार बढ़ा दिया गया है लगातार। जो हमारे अमिताभ कांत हैं वो पहले फेडरल पॉलिसी अमिताभ कांत हैं वो पहले फेडरल पॉलिसी थिंक टैंक के CEO रह चुके हैं, 2 इयर्स के लिए फिक्स थे ये फरवरी 17, 2016 के अंदर। फिर हमारे क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा जा सकता है, हमसे पूछा जा सकता है इसकी फॉर्मेशन कब की गई थी। तो ये 1 जनवरी 2015 के अंदर इसको फॉर्मेशन की गई थी। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है और चेयरपर्सन है वो नरेंद्र मोदी हैं। ये भी क्वेश्चन के एक स्टेटमेंट के रूप में दिया जा सकता है।
फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका है वो बैंकिंग करना चाहता है, $1 बिलियन करेंसी स्वैप करना चाहता है। ये एग्रीमेंट होता है दो कंट्रीज़ के बीच में, तो ये कौन सी कंट्री के साथ में करना चाहता है जो रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है? तो हमारे ऑप्शन है चाइना, USA, India, Bangladesh. तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, ये इंडिया से कर रहा है। श्रीलंका के अंदर करंटली इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है और वहाँ पे अपने जो डेप्ट है उनको रीपेमेंट करने के लिए श्रीलंका क्या कर रहा है, हमसे करेंसी स्वैप एग्रीमेंट कर रहे हैं, जिसके अंदर श्रीलंका ने $400 मिलियन स्वैप एग्रीमेंट के जो हमारे RBI है, हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उसे पिछले कुछ महीनों में ले लिया है सार्क फैसिलिटीज़ के थ्रू। करंटली जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है ये ऐसा एग्रीमेंट है जो दो फ्रेंडली कंट्रीज़ के बीच में किया जाता है ट्रेडिंग के मामले में, और यहाँ पे किसका यूज़ किया जाता है, उनकी खुद की लोकल करेंसीज का यूज़ किया जाता है। इस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग दोनों कंट्री हैं वो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट कर सकती हैं अपने ट्रेड का, और किसके ऊपर जो रेट्स पहले से डिसाइड की गई रेट्स के ऊपर, और किसी भी तीसरी जो कंट्री है उसकी करेंसी को यूज़ किए बिना, जैसे कि US dollar है। फिर RBI framework है, उसके अंदर ये स्वैप फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है शार्क को। शार्क को करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है वो RBI है वो कितना, जो सार्क के लिए करेंसी स्वैप फैसिलिटी है ये कब पिक्चर में आई थी, 15 नवंबर 2012 की बात है ये। और RBI है वो कितना ऑफर कर सकता है, वो $2 बिलियन का एक ओवरऑल कॉर्पस है, इसके अंदर इतना हम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, इतना हम अरेंज कर सकते हैं। और स्वैप डॉलर्स हैं उनके लिए कुछ छूट दी गई है, जैसे कि वो यूज़ कर सकते हैं US dollar का, यूरो का और इंडियन रुपीज़ का भी। और फैसिलिटी है वो सिर्फ सार्क मेंबर्स की कंट्रीज़ के द्वारा ही, ये फैसिलिटी सिर्फ सार्क मेंबर कंट्रीज़ को दी जाती है। ये सब्जेक्ट है कि इसके अंदर बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट किया जाएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, कंसिडर करना है हमें इन सभी स्टेटमेंट को किसके रिगार्डिंग, G20 summit के रिगार्डिंग। इटली है वो होल्ड कर रहा है करंटली G20 की प्रेसिडेंसी, और इंडिया है वो एक्सपेक्टेड है कि वो 2023 के अंदर इसकी प्रेसिडेंसी को होल्ड करेगा। और इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। और चाइना, इंडोनेशिया, रशिया, ब्राज़ील ये G20 के मेंबर्स हैं। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है हमें ये बताना है, first second and third, first second and fourth, first third and fourth, या फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, क्योंकि यहाँ पे जो थर्ड स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, क्योंकि इसका कोई भी फिक्स हेडक्वार्टर नहीं है। ये आप देख सकते हैं G20 countries के को, G20 countries हैं इसके अंदर ये तो शामिल हैं। जैसे G7, सबसे पहले G7 के बारे में जान लेते हैं। इसके अंदर Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और USA है। फिर G8 के अंदर रशिया भी शामिल हो जाता है। फिर G20 के अंदर इसके साथ साथ Argentina, Australia, Brazil, China, European Union, India, Indonesia, Mexico, Saudi Arabia, South Africa, South Korea और टर्की भी शामिल हैं। इसके बारे में देख लेते हैं। रिसेंटली G20 की फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही थी, उसके अंदर कौन कौन से मुद्दों पर चर्चा की गई है। कोविड-19 जो स्पीड है स्पीड अप करने के लिए, कोविड-19 से स्पीड अप करने के लिए, ग्लोबल इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अफ्रीका के अंदर। करंटली इसकी प्रेसिडेंसी वो होल्ड कर रहा है इटली, और हम हो सकता है कि 2000 और इसकी समिट होगी इटली के अंदर अक्टूबर 2021 के अंदर, तो मतलब ये अक्टूबर तक हमारे न्यूज़ में रहने वाला है। इंडिया है वो एक्सपेक्टेड है कि वो करेगा इसकी प्रेसिडेंसी को हेल्ड 2023 के अंदर। G20 है वो एक इनफॉर्मल ग्रुप है 19 कंट्रीज़ का, जिसके अंदर यूरोपियन यूनियन भी शामिल है, मतलब 19 कंट्रीज़ और एक यूरोपियन यूनियन का ग्रुप है। और इसके साथ में कौन कौन से इसके रिप्रेजेंटेटिव हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक। G20 membership है ये कंप्राइजेस करती है वर्ल्ड के सबसे लार्जेस्ट, सबसे एडवांस्ड और इमर्जिंग कंट्री, इमर्जिंग इकोनॉमीज इसके अंदर शामिल हैं, जो कि रिप्रेजेंट करती हैं 2/3 वर्ल्ड की पॉपुलेशन को, 85% ग्लोबल डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स को, या फिर है 80% ग्लोबल इन्वेस्टमेंट को और 75% ग्लोबल ट्रेड को। इसके मेंबर्स हैं G20 के, ये वैसे तो हमने इसमें देख ही लिया है पीछे वाले डायग्राम्स के अंदर, फिर एक बार फिर से रिवाइजन कर लेते हैं। Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom and USA, साथ में है यूरोपियन यूनियन, और इसका कोई भी परमानेंट हेडक्वार्टर नहीं है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, इन सभी स्टेटमेंट को कंसिडर करना है हमें IRENA के रिस्पेक्ट में, जो कि है international renewable energy agency. IRENA के अकॉर्डिंग हाइड्रोजन है वो 12% एनर्जी मिक्स बन जाएगा 2050 तक। फिर IRENA है वो ही रिलीज करता है किसको, world energy transmission outlook report को, जो कि रिसेंटली रिलीज भी की गई थी, जिसके बारे में हमने पहले बात की है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो करेक्ट हमें बताना है, फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों, फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, because ये दोनों की दोनों स्टेटमेंट वो बिल्कुल करेक्ट है। इसके बारे में जान लेते हैं हम। International renewable energy agency hydrogen के बारे में बात कर रही है। इससे बताया गया कि 12% एनर्जी मिक्स 2050 तक हाइड्रोजन का देखने को मिलेगा। ये एजेंसी है वो इसके अंदर एस्टिमेट लगाया गया है कि 66% हाइड्रोजन है वो निकल कर आएगा वाटर से, ना कि नेचुरल गैसेस से। हाइड्रोजन है वो एक मोस्ट अबाउंडेंट एलिमेंट है अर्थ के ऊपर जो मौजूद है, जो कि क्लीनर फ्यूल अल्टरनेटिव के रूप में यूज़ कर सकते हैं हम। और कंजप्शन है इसका हाइड्रोजन का इंडिया के अंदर वो हर साल हमें देखने को मिलता है 6 मिलियन टन्स का, और ये बढ़ने की बात है कि ये 2050 तक 828 मिलियन टन्स तक बढ़ जाएगा। और इसका प्रोडक्शन किसके अंदर में किया जाता है, इसका यूज़ किया जाता है अमोनिया और मेथनॉल को बनाने के लिए। ये इन इंडस्ट्री के अंदर मेनली फर्टिलाइज़र और रिफाइनरी के अंदर काम में आता है। इसकी डिमांड क्यों बढ़ने वाली है? क्योंकि इसकी डिमांड इंडस्ट्री सेक्टर के अंदर और जो ट्रांसपोर्टेशन का एक्सपेंशन हो रहा है और पावर सेक्टर के अंदर लगातार बढ़ता जा रहा है, उसकी वजह से ये 2050 तक 28 मिलियन टन्स बढ़ने की आशंका है।
फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, कंसिडर करना है हमें इन सभी स्टेटमेंट को किसके रेफरेंस में, global startup economy ecosystem index 2021 ये रिलीज किया जाता है स्टार्टअप ब्लिंक के द्वारा। इंडिया की रैंक है 28th रही है इस इंडेक्स के अंदर और इंडिया की करंटली 43 सिटीज़ हैं जो इसके अंदर टॉप 1000 के अंदर आ रही हैं, टॉप 1000 के अंदर रही हैं। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है हमें ये बताना है। तो हमारे ऑप्शन है second only, first and second only, first and third only, या फिर सेकंड एंड थर्ड ओनली। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, क्योंकि इसकी सिर्फ यही स्टेटमेंट जो इनकरेक्ट है वो क्यों इनकरेक्ट क्यों है, क्योंकि यहाँ पे 28 नहीं, ये 20th position पे आया है। चलिए देख लेते हैं इसके बारे में। इंडिया की रैंक है वो 20th रही है और टॉप 100 कंट्रीज़ के अंदर, ग्लोबल किसके अंदर, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 के अंदर, जो कि पब्लिश किया गया है, रिलीज़ किया गया है स्टार्टअप लिंक के द्वारा। इसके अंदर जो हमारी पहले रैंक रही थी 2019 के अंदर हमारी रैंक रही थी 17th, और जबकि 2020 के अंदर हमारी रैंक रही थी 23rd। और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हमें क्या क्या करने की ज़रूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर और इंटरनेट स्पीड दोनों के ही ऊपर काम करने की ज़रूरत है ताकि हम फ्यूचर के अंदर स्ट्रेंथन कर सकें स्टार्टअप इकोसिस्टम को। और इंडिया की कौन कौन सी सिटीज़ हैं जो इसके अंदर आई हैं, इंडिया की करंटली 43 सिटीज़ हैं जो कि टॉप 1000 के अंदर आई हैं, और जिसमें से मेनली बेंगलुरु है वो 10th position पे है, न्यू दिल्ली है वो 14th position पे है और मुंबई है वो 16th position पे है। तो ये टॉप 20 के अंदर हमारे शामिल है तीन कंट्रीज़। कंट्री वाइज हम देखें तो लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग है, इस बार भी सिमिलर पैटर्न रहा है कि सबसे पहले USA है, फिर यूके है, इसराइल है, कनाडा है, जर्मनी है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है बोरनाडी, ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिली है। ये कहाँ पे लोकेटेड है हमें ये बताना है। हमारे ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, मणिपुर, नागालैंड, आसाम। हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा आसाम। ये आप यहाँ पे खूबसूरत देख सकते हैं, यहाँ पे कितने क्यूट क्यूट जानवर हैं, और ये मैंने पहली बार देखा है seriously. Bornadi wild life sanctuary ये सिचुएटेड है कहाँ पे, हिमालय के नॉर्थ से हिमालय के अंदर, उदयगिरी डिस्ट्रिक्ट और बसाका डिस्ट्रिक्ट आसाम के अंदर, और जो कि बॉर्डर भी शेयर करती है भूटान के साथ में। और ये सेंचुरी, इसका नाम बोरनाडी रिवर के ऊपर दिया गया है जो कि इसके वेस्टर्न बॉर्डर से फ्लो करती हैं। और ये सेंचुरी 1980 के अंदर इस्टेब्लिश की गई थी, जो दो मेन जानवर हैं जिनको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है इसके अंदर, जिनका कंजर्वेशन किया जाना था, उनका नाम है हिस्पिड हेयर और पिग्मी होग। इनकी ये साइंटिफिक नेम भी है, अगर आप याद करना चाहें तो। ये क्या है, कैप्रोलगस हिस्पाइड्स, और दूसरा क्या है, कुला सलवियाना। ये स्मॉलेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आसाम के अंदर, जो कि कवर करती है 26.22 स्क्वायर किलोमीटर। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है मेंटल हेल्थ हेल्पलाइन, जिसका नाम रखा गया है सुकून, ये लॉन्च की गई है किसके द्वारा, जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा, न्यू दिल्ली के द्वारा, तेलंगाना के द्वारा, महाराष्ट्र के द्वारा। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा रिलीज कश्मीर है उसके जो सेक्रेटरी हैं, चीफ सेक्रेटरी हैं अरुण कुमार मेहता, उन्होंने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है SDRF इसके फर्स्ट बटालियन की, जिसके द्वारा 24/7 mental health helpline Sukoon launch किया गया है इसके हेडक्वार्टर के अंदर। और ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है SDRF की फर्स्ट बटालियन को, जिसके अंदर कोलैबोरेट किया जा रहा है कौन से मिशन के साथ में, mission youth Jammu and Kashmir के और टूरिज्म डिपार्टमेंट के साथ में इसके अंदर कोलैबोरेट किया जा रहा है। और इसके अंदर जो कॉलर हैं वो अवेल कर पाएंगे सर्विसेज किससे रिलेटेड, जो क्लिनिकल फिजियोलॉजिस्ट हैं, थेरेपिस्ट हैं और या फिर काउंसलर हैं और साथ ही साथ फिजियो साइकेट्रिस्ट हैं। और ये सुकून है, ये एक मेंटल हेल्थ हेल्पलाइन इनिशिएटिव है जिसके अंदर नंबर दिया गया है 1800 180 7159। अगर आप कश्मीर से बिलोंग करते हैं तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आप अपने खुद के इश्यूज़ या फिर अपनी फैमिली मेम्बर्स के या फिर कोई भी आसपास के व्यक्ति है जिसको ये प्रॉब्लम है मेंटल हेल्थ से रिलेटेड, तो यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये और इसके अंदर गाइडेंस दी गई है पर्सन के लिए, उनके वेल विशर्स के लिए भी। इसके अंदर जो मेन इश्यूज़ हैं वो किन से रिलेटेड हैं, जो कि एक्सपीरियंस कौन कौन से लोगों को शामिल किया गया है। इसके अंदर जो लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं एनजाइटी को, डिप्रेशन आ रहे हैं, जो डिप्रेशन में है, स्ट्रेस में है, पैनिक अटैक हो रहे हैं उनको, या फिर PTSD की प्रॉब्लम है, या फिर एडजस्टमेंट डिसऑर्डर है, या फिर जो सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं उनके माइंड में, या फिर सब्सटेंस अब्यूज जैसे कि ड्रग्स हैं उसका यूज़ करते हैं, या फिर मेंटल हेल्थ इमरजेंसी, या फिर पैंडमिक के टाइम पे साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है तो उसको भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। इसके अंदर जो पहले बैच है उसके अंदर 200 SDRF और 40 NDRF के पर्सनल है, उनको ट्रेन करके इसके जो 7 हॉस्पिटल्स हैं जम्मू एंड कश्मीर के उनके अंदर भेज दिया गया है अपनी ड्यूटी ज्वाइन करने के लिए। और ये सुकून हेल्पलाइन है, ये सेटअप किया गया है, ये सेकंड सेटअप है जिसके अंदर सपोर्ट किया जाएगा फिर जो व्यक्ति हेल्थ इश्यूज फेस कर रहे हैं उनके लिए। फिर ये क्वेश्चन वो है जो मैंने कल आपसे पूछा गया था। रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है नेटरेक्स, ये हाई स्पीड ट्रैक है, ये कहाँ पर लोकेटेड है? महाराष्ट्र के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर, तेलंगाना, उत्तराखंड के अंदर। हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, मध्य प्रदेश इंदौर के अंदर से शुरू किया गया है ये। श्री प्रकाश जावड़ेकर जो कि जिन्होंने इनॉग्रेट किया है नेटरैक्स को, जो एक हाई स्पीड ट्रैक है इंदौर के अंदर है, ये एशिया का लॉन्गेस्ट है इस तरह का ट्रैक। और इसके अंदर कितना एरिया इंक्लूड किया गया है? 1000 एकड़। और इसकी ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है जो कि हाई स्पीड परफॉर्मेंस देगा, इसके अंदर टेस्ट किया गया है ये। और इसकी वाइडेस्ट कैपेसिटी है, वाइडेस्ट कैटेगरीज जैसे कि इसमें इसके ऊपर 2 व्हीकल से लेकर हैवी ट्रैक्टर ट्रेलर्स को भी आराम से भेजा जा सकता है। और ये सेंटर है, इसके अंदर मल्टीपल कैपेबिलिटीज़ और जैसे कि measurement of maximum speed, acceleration, constant speed, fuel consumption, emission through real road driving stimulation, high speed handling and stability evaluation और मैनोवर्ड, इन सभी लेन को चेंज इन सभी लेन, जैसे कि लेन चेंज है, हाई स्पीड ड्यूरेबिलिटी है, टेस्टिंग। और ये सेंट्रली लोकेटेड है मध्य प्रदेश के अंदर, इसलिए ये एक्सेसिबल है जो मेजर OEM है उनके लिए। और जो फॉरेन OEM है वो इंडिया की कंडीशंस को ध्यान में रखकर इसके प्रोटोटाइप बनाने की कोशिश करेंगे, प्रोटोटाइप भी बनाना चाहती हैं कार्स का। फिर ये वो क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको देना है। इसका एक बुक है जिसका नाम दिया गया है Kashmiri century portrait of the society in flux. हमें बताना है इसके ऑथर कौन है, खेमलता वेखुला, सुदीप मिश्रा, अयाज मेनन या फिर विक्रम संपत। तो इसका आंसर आपको देना है। So this is it for today. Thank you for listening. Don't forget to like and subscribe. Also provide your suggestions to improve. Jai Hind, Jai Bharat.